वेलकम टू हाइपटरोफी हब आज हम बैक का वरक अट करेंगे जिसमें हम तीन सेट्स लगाएंगे 10 से बारा रेप्स के वाइड गृड गृब पुल अप्स के मेंडूवर मार्बल रोस के भी उसके बाद सीटेड वाइड गृड रोस के उसके बाद तीन सेट लगाएंगे लैट पुल डाउंस के और लास्ट में दो फेलियर सेट डंबल पुलोवर्स के हम अपना बैक का वोकाउट स्टार्ट करेंगे वाइट ग्रिप पुल अप से जिसके हम तीन सेट लगाएंगे आठ से बारा रेप वाइट ग्रिप पुल अपस बैक के लिए एक अच्छा वॉम अप एक्सेसाइज की तरह भी काम करेगा और हमारे बैक के मसल्स को पंप अप करके रेडी करेगा हमारे अगले पूरे बैक वर्काउट के लिए हर किसी को ये कोशिश करनी चाहिए अपने बैक वर्काउट के दिन वाइट ग्रिप पुल अपस एक्सेसाइज जरूर इंक्लूड करेगा बैक के लिए वाइट ग्रिप पुल अपस करते वे हमें कुछ बातों का ध्यान दिरूर रखना है एक तो कि हम लोगों को अपना निफ्नाच को ठीक हो बाइट रखना है जब हम वाइट ग्रिप पुल अपस लगा है और अपने हातों या कंदों का यूज नहीं करना है जितना हमें अपनी बैक की मसल्स का यूज करना है अपनी बॉड़ी को उपर पुल करने के लिए अब हम हमारे सेकंड वर्काउट पे आते हैं जो कि एक कमपाउंड एक्सराइजर बैक की कि दोश्य बैक की अच्षी खासर आये। को अच्छी को अच्छी थेखने कर दोब अढ़र्बार्फों Georgia करते वह थोड़ी बात जो लोग बेंड़ोगर बार्बल रोज में अभी कमफर्टिबल नहीं है वो डंबल रोज स्टेंडिंग डंबल रोज से स्टार्ट कर सकते हैं लेकिन बहतर होगा अगर आप थोड़ असा कम वेट लगा के अच्छी फार्म के साथ अगर आट से बारा रेप निकाल सके बार्बल रोज में वो ज़्यादा बेटर होगा इसलिए कोशिश करें कि आप फुद बार्बल रोज करें इस आपको कोशिश करनी है जब नीचे जा रहे हैं तो घुटने से नीचे आपको वेट को लेके जाना है हाई है और उपर जाब आ रहे हैं तो अपनी बैक की मसंद्स को पूरा कॉंग स्कुिज हो वारे लिग चrone हमारे त्रेटेट रहे हैं करते समय को को टाइट रखना है में एक्डम आपना पर हो तो आपको बने बैक की मसंद्स को फूरा स्कूइज करते वे पीछे लेकर आना है अपने हाथों को और जब आगे जा रहे हैं तो आपके लैट्स पूरे खुलते वे जाने चाहिए आपके पूरा स्ट्रेच होना चाहिए वाइट ग्रिप, सीटेड रोल्स एक बहुत अची एकसी साइज है बैक के विर्थ और स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए बिना अपनी बैक पे जादा और जोड डाले कोशिश करेंगे आप इस एकसाइस को perform लैटपलडव मशीन पर करें ना कि केबल पुली मशीन पर क्योंकि केबल पुली मशीन पर पुली होती है जो आपके रेजिस्टेंस को थोड़ा हलका और एज़ी कर देती है हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज है वाइड ग्रिप लैड पुल डाउन और इसके भी हम तीन सेट लगाएंगे आठ से बारा रेप या दस से बारा रेप रेज आप रख सकते हैं है आपको अपनी ग्रिफ शोलडर विट से थोड़ी सी डू रकने हैं और वेट को नीचे लेकiphınd आना है कोशिश का phenomenon है अपनी upper chest अपनी upper collar bone तक या अपने चिन से नीचे आपको बार को लेके आना है और निचे और आतीवे आपको अपने लेट्स को पूरा squeeze करना है और उपर जाते वे भी पूरा लेट्स आपके खुलने चाही है तो इक बात का ध्यान रखना है कि आपको वेट रेंज हो रखना है आप उपर टॉप कॉर्णर में इमेज देख सकते हैं जैसे आपको पता लग सकता है कि वाइट ग्रेफ लैट पॉल्डाउंस हमारी कॉंट सी बैक के निसल्स को ट्रेन करते हैं हमारी आच्छी लास्ट एक्सराइज डंबल पुलोवर्स इसके भी आप तीन सेट लगा सकते हैं आठ से बारे रएप पर मैं यहां पर दो फेलिर सेट लगाना हूँ डंबल पुलोवर्स की डंबल पुलोवर्स एक बहुत इच्छी एक्सराइज है तो और अपको हैवी हैं वेट को लेकर कोशिश करें अपना कोर को जितना टाइट रख सके ताकि आपकी लोवर बॉड़ी उपर ना उठे आपको अपने कोर को टाइट रखना है अपने हाथ को ज्यादा बेंड नहीं करना है आपको ट्राइसेप्स का इंवाल्मेंट नहीं चाहिए आप करेंगे उत्मा बैटर रिजल्ट यह एक्सराइज आपको देगी आपकी स्ट्रेंथ भी बढ़ाएगी आपकी बैक को दिखने में भी अच्छा बनाएगी और इसका बोनस मिलता है आपको आपकी चेस्ट मिसल्स को भी हिट करती है